अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, मैं Dr Haseeba Khatoon, lecturer from Marwari College, subject Urdu. आज हम लोग पढ़ेंगे petras Bokari। तो चलिए देखते हैं कि petras Bokari कौन थे। petras Bokari की पैदाइश अट्ठारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई थी। उनका असल नाम सैयद अहमद शाह बुखारी था। petras Bokari के कलमी नाम से मशहूर हुए। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेज़ी के उस्ताद की हैसियत से मुलाजमत का आगाज़ किया। इसके बाद ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल मुकर्रर हुए। तक़सीम वतन के बाद वो अक़वाम मुत्तहिदा से वाबस्ता हुए और एक बुलंद ओहदे पर फ़ाइज़ हुए। petras Bokari उर्दू के बेहतरीन मज़ाह निगारों में शुमार होते हैं। उन्होंने लिखा तो बहुत कम, लेकिन जो भी लिखा बहुत अच्छा लिखा। उनके मज़ाहिया मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन पेतरस दस मज़ाहिया मज़ामीन पर मुश्तमिल है, लेकिन मयार के एतबार से उर्दू तंज़ व मज़ाह की तारीख़ में उस किताब को एक बुलंद मर्तबा हासिल है। पेतरस के मज़ामीन पर अंग्रेज़ी मज़ाह की गहरी छाप है। उसी के साथ साथ इन उनकी ज़ुबान में उर्दू अदब ख़ास कर शायरी की शगुफ्तगी और शाइस्तगी और आलिमाना नस्र की शान भी पाई जाती है। उनकी तहरीर में शोख़ी, रवानी और बेसाख्तगी है। सीधी सादी बात से मज़ाह पैदा करना, लफ्ज़ों के उलटफेर से नए जुमले तैयार करना और ख़ुद को मज़ाह का निशाना बनाकर दूसरों को हंसने का मौका देना उनका ख़ास अंदाज़ है। उनकी तहरीरों को ख़ास कर उनके त, उनकी तहरीरों को खालिस का नाम देना सही नहीं। वो अक्सर आम इंसानी कमज़ोरियों को तंज़ का निशाना बनाते हैं। उनका कमाल यह है कि वो तल्ख़ी का एहसास पैदा किए बगैर तंज़ का वार कर जाते हैं। तो इस तरह से हम लोग ये तो जान गए कि petras Bokari कौन थे। तो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में। अल्लाह हाफिज़।